आप एक चीज़ नोटिस किए होंगे कि हम लोग दिन को देख पाते हैं लेकिन रात को नहीं देख पाते हैं। जब बल्ब जलता है तभी रात को देख पाते हैं, तो मीन्स दिन को देख पाते हैं, रात को नहीं देख पाते हैं। ऐसा क्यों? तो जब हम दिन और रात में रिलेट करो तो दिन में क्या होता है, सूरज की रोशनी होती है, रात में नहीं होती है। मतलब कि हम देख पाते हैं किसके वजह से, लाइट के वजह से, है ना। मतलब अगर लाइट है तभी हम देख पाते हैं। तो आज का जो चैप्टर है ना, इसी के बेसिस पे और लाइट के और भी फेनोमेनन्स के बारे में हम लोग देखेंगे। हम लोग कैसे किसी भी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं वो भी पॉइंट हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे। ये जो चैप्टर है ये क्लास सिक्स का चैप्टर इलेवन है साइंस सब्जेक्ट का, जिसका नाम है light shadow and reflection. Chapter के नाम से पता चल रहा है हम लोग ज़्यादा किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, लाइट के बारे में पढ़ने वाले हैं, शैडो के बारे में पढ़ने वाले हैं और रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग लाइट के बारे में पढ़ेंगे। तो लाइट क्या होता है? तो light is a form of energy. Energy क्या होता है भाई? तो एबिलिटी टू डन वर्क। किसी भी चीज़ में अगर कार्य करने की क्षमता है ना, तो मतलब उसमें क्या है, एनर्जी है। अगर किसी भी चीज़ में कार्य करने की क्षमता नहीं है मतलब उसमें एनर्जी नहीं है। तो अगर हम इस डिफिनेशन से देखें तो light is a form of energy, मतलब लाइट में क्या है, काम करने की क्षमता है। अगर एक एग्जांपल देखें, जैसे सोलर पैनल होती है, तो सोलर पैनल को हम लोग क्या करते हैं, सूरज की रोशनी पे ऐसे रख देते हैं, सूरज की रोशनी आती है, इससे क्या होता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होता है। इससे हम लोग बैटरी को क्या कर लेते हैं, चार्ज कर लेते हैं, और इससे हम क्या करते हैं, फैन को या फिर बल्ब को ऐसे जलाते हैं। तो अब देखो कि ये जो सनलाइट था, सनलाइट से ही क्या बना, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हुआ। यही इलेक्ट्रिसिटी हम सेल में क्या कर लिए, स्टोर कर लिए। स्टोर करके हम किसमें जला लिए, बल्ब में जला लिए। तो ये जो है, ये जो बल्ब जल रही है इनडायरेक्टली किसके वजह से जल रही है, लाइट की वजह से। तो लाइट में इसमें काम, काम करने की क्षमता है तब तो ये बल्ब जला दिया, मतलब लाइट क्या है, एनर्जी है। तो यहाँ से आप इस तरह से एग्जाम्पल देके प्रूफ कर सकते हो। Which is responsible for the sense of sight. Light क्या है, हम लोग को देखने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। मतलब कि हम लोग अगर देख पाते हैं तो किसके वजह से देख पाते हैं, लाइट की वजह से, ठीक है। अगर लाइट नहीं रहेगा तो हम लोग कभी भी देख नहीं पाएंगे। Is enable to see thing around us. Light की वजह से हम लोग चारों तरफ की चीज़ों को हम लोग क्या करते हैं, देख पाते हैं। अगर लाइट नहीं रहेगा तो हम लोग नहीं देख पाएंगे, है ना। Light enable us to see every object around us like tree, vehicle. मतलब कि जितने भी आसपास हमारी जितने भी चीज़ें होती है उसको देखने में कौन हमारा मतलब कि हेल्प करता है या फिर किसके वजह से हम देख पाते हैं, तो लाइट के वजह से देख पाते हैं। At night due to absence of sunlight it come becomes dark which reduce our visibility. मतलब कि रात को क्यों नहीं देख पाते हैं, क्योंकि सनलाइट क्या होता है, नहीं होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, पूरा पूरा डार्क हमको दिखाई देता है, अब्सेंस ऑफ लाइट, है ना। डार्क को इस तरह से डिफाइन कर सकते हो, absence of light is called darkness, है ना। तो मतलब रात को सनलाइट नहीं होती जिसकी वजह से पूरा पूरा डार्क दिखता है और डार्क दिखने की वजह से हम लोग कुछ देख नहीं पाते हैं, है ना।
Object that emit light are called luminous object, मतलब कि जिस चीज़ से लाइट निकल रही होगी तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट बोलेंगे। और जिस ऑब्जेक्ट से लाइट नहीं निकल रही होगी या फिर किसी दूसरे का लाइट यूज कर रहा होगा तो उसे हम बोलते हैं नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। इसका डिफिनेशन इस तरह से लिखेंगे, any non luminous object is visible when light or luminous falls on that object that reaches on eye, this object called non luminous like tree, animal, shoe etcetera. मतलब कि इन सब चीज़ों से लाइट अपने आप नहीं निकलती है। जिस ऑब्जेक्ट से अपने आप लाइट नहीं निकलेगी उसे हम लोग क्या बोलेंगे, नॉन ल्यूमिनस। और जिसको, जिससे अपने आप लाइट निकलता है उसे क्या बोलते हैं, ल्यूमिनस। जैसे कि आप सन, सन से क्या होता है, खुद ब खुद लाइट निकलती है, है ना। अब देखो मून, मून क्या होता है, नॉन ल्यूमिनस होता है। क्यों? क्योंकि मून के पास, मून के पास खुद का एनर्जी नहीं है। मून किसका लाइट यूज करता है, सन का लाइट यूज करता है, तब हमको मून दिखता है। तो मून के कौन सा हो गया, नॉन ल्यूमिनस, है ना। अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई लाइट अगर है तो हम लोग देख कैसे पाते हैं, अगर लाइट है हमारे पास तो हम देख कैसे पाते हैं। तो एक्चुअल में देखो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है ये तो भाई दिखाई देगा ही देगा, और नॉन ल्यूमिनस कैसे दिखाई देता है जबकि इसके पास खुद का लाइट नहीं होता है। तो होता क्या है कि जो लाइट सोर्स है, मान लो कि यहाँ हम कोई चीज़ मान लो कि इसको बना दी है ना, अब जो है इसको हमको, मेरा आँख इसको क्या करेगा, देखेगा, है ना, इसको देखेगा। अगर मान लो लाइट नहीं है तो ये नहीं दिखेगा। जब लाइट होता है ना, मान लो यहाँ पे हमने क्या कर दिया, बल्ब लगा दिया इस तरह से, है ना, बल्ब लगा दिया तो लाइट, बल्ब तो चारों तरफ लाइट क्या कर रहा है, इमिट कर रहा है, तो इसीलिए इसे ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट बोलते हैं। तो ये जो लाइट निकलती है ना इसके बॉडी पे पड़ता है, सभी पार्ट में बॉडी पे क्या होता है, पार्ट में बॉडी पे लाइट पड़ता है, और ये लाइट इससे क्या हो जाता है, रिफ्लेक्ट हो जाता है। तो अब आगे रिफ्लेक्शन पढ़ेंगे तो बेटर वे में समझ जाता है, समझ में आ जाएगी। ये इससे क्या होता है, टकरा के ना लौट जाती है, ऐसे समझो ये लाइट इसके बॉडी से टकराता है और लौट जाती है, इस ये बॉडी इसके से टकराता है और लौट जाती है। जितने भी लाइट हो जाते हैं हर एक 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 पार्ट से क्या होता है, लाइट रिफ्लेक्ट होती है और ये सभी हमारे आंखों पे जाती है। क्या होती है, रिफ्लेक्ट होके आंखों में जाती है। आंख के पीछे रेटिना होता है, वहाँ पे उसका क्या होता है, इस लाइट एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल जाता है। और आंख के पीछे एक नर्व्स होता है जो कि ब्रेन से क्या होता है, कनेक्टेड होता है। इस नर्व को बोलते हैं ऑप्टिक नर्व। ऑप्टिक नर्व के थ्रू क्या होता है, ब्रेन के पास ये जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल था, कहाँ से इलेक्ट्रिकल सिग्नल बना, रेटिना से। रेटिना कहाँ होता है, आंख के पीछे होता है। रेटिना में कोन एंड सिलेंडर दो नाम का सेल होता है, वो दोनों सेल अलग-अलग प्रकार से तरीके से मतलब कि उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल बदलता है, और इलेक्ट्रिक सिग्नल इस ऑप्टिक नर्व से ब्रेन को जाता है और ब्रेन क्या करता है, इसको सेंस करता है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, देख पाते हैं। मतलब कि लाइट रहेगा तभी रिफ्लेक्ट होगा उसके बॉडी से किसी भी चीज़ से और वो हमारे आंखों तक पहुंचा। ऐसा नहीं है कि आंख तक पहुंचेगा तब इसको, ऐसा नहीं होता है। पहले ऑब्जेक्ट पे जाते हैं, ऑब्जेक्ट से रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंखों तक पहुंचती है। इस तरह से हम क्या होता है, हम लोग किसी भी ऑब्जेक्ट को देख पाते हैं लाइट के प्रेजेंस में। तो इसीलिए देख, आप इससे यहाँ से तो पता चल गया होगा कि लाइट हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है।
है ना। लाइट रहेगा ही नहीं तो किसी के ऑब्जेक्ट पे इंसिडेंस ही नहीं होगा, इंसिडेंस नहीं होगा तो फिर वो रिफ्लेक्ट होकर हमारी आंखों तक नहीं पहुँचे, पहुँचेगा, और आंखों तक नहीं पहुँचेगा तो फिर क्या होगा, वो हमको दिखाई नहीं देगा। तो इस तरह से आई होप कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया ल्यूमिनस नॉन ल्यूमिनस लाइट क्या होता है। अब लोग अब जो है लाइट को देखने के लिए, है ना, लाइट के बेसिस पे या फिर ज-, मतलब कि, अ, जो जिससे लाइट पास हो सके उसके बेसिस पे ना जो ऑब्जेक्ट है ना उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया। मतलब क्या कि लाइट किससे पास हो सकती है, किससे पास नहीं होगी, या फिर किससे थोड़ा थोड़ा पास होगी, इसके बेसिस पे ऑब्जेक्ट को कितने पास टाइप में डिवाइड किया, तीन पार्ट में। Object are classified based on amount of light that can pass through them. मतलब कि किसी भी ऑब्जेक्ट से कितना लाइट पास होता है उसके बेसिस पे ऑब्जेक्ट को कितने पार्ट में डिवाइड किया, ओपेक, ट्रांसलूसेंट और ट्रांसपेरेंट, तीन ऑब्जेक्ट तीन पार्ट में डिवाइड किया, है ना। इसके बोलते हैं पारदर्शी, पारभासी और अपारदर्शी, हिंदी में इस तरह से इसको बोलते हैं। ओपेक में क्या होता है, these object do not allow light to pass through them. मतलब कि ओपेक ऑब्जेक्ट जो होता है ना उसमें थोड़ा सा भी लाइट पास ही नहीं होने देता, जिसमें कुछ पास ही ना हो उसे क्या बोलते हैं हम, ओपेक। जैसे कि आप इसे डोर हो गया, ये क्या है, घर का डोर है, इसमें अगर आप इधर से टॉर्च जलाओगे तो डोर के अंदर वाला जो लोग है वो इसको नहीं देख पाएगा, मतलब ये लाइट क्या हुआ, अंदर गया ही नहीं, इसीलिए हमारे आँख तक नहीं पहुंचा। आँख तक पहुंचेगा पता देख लेते, लेकिन ये इस लाइट अंदर निकलेगा ही नहीं, जिससे हमारे आँख तक नहीं पहुंचता, that is why ये लाइट इसको पास नहीं कर पाया। तो ये ऑब्जेक्ट कौन सा हो गया, ओपेक हो गया। We can't see through the object, मतलब कि जो ओपेक ऑब्जेक्ट होता है ना उसके आर पार हम नहीं देख पाते, मतलब ये आदमी कौन टॉर्च जला रहा है उसको हम लोग नहीं देख पाते, क्योंकि उससे लाइट पास ही नहीं होता है। अगर मान लो कि उस ऑब्जेक्ट के बाहर कोई इंसान खड़ा है, इंसान खड़ा है तो लाइट इससे रिफ्लेक्ट हो रहा होगा, क्योंकि बाहर सनलाइट है, सनलाइट रिफ्लेक्ट होकर इसके मतलब कि दरवाजे से ना अंदर जा ही नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि ये दरवाज़ा कौन सा है, ओपेक, इसीलिए आर पार के ऑब्जेक्ट को हम लोग नहीं देख सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल में लिख सकते हो वॉल, डोर, ट्री एक्सेट्रा। अब दूसरा जो होता है ट्रांसलूसेंट। ट्रांसलूसेंट क्या होता है, these these object allow light to pass through them partially. ये पूरा पूरा पास नहीं होने देता है, थोड़ा सा पास होने देता है। क्या होता ना होता है, थोड़ा सा, जिससे कि मतलब पूरा पूरा दिखाई ना दे, इससे हमको थोड़ा सा धुंधला ब्लर दिखाई देता है, है ना। We can see through this object as a little but but not clearly. इसमें हम लोग बहुत थोड़ा थोड़ा देख सकते हैं लेकिन क्लियरली नहीं दे सकते, जैसे कि आपको एग्जाम्पल में दिया है। देखो ये ऑब्जेक्ट है, ये कौन सा ऑब्जेक्ट है, ट्रांसलूसेंट। इसके बाहर में कोई ये ऑब्जेक्ट लिखा है, देखो क्लियरली देख पा रहे हैं उसको, नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन दिख रहा है कि कुछ है, लेकिन मतलब कि ऐसा मतलब पूरा पूरा क्लियरली नहीं दिख रहा है। तो इस टाइप के जो ऑब्जेक्ट होते हैं ना, इसको, इसको क्या बोलते हैं, ट्रांसलूसेंट। लेकिन अगर इसके बाहर अगर कोई जू सूर वगैरह सब रख दे तो उसको कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो ओपेक ट्रांसलूसेंट समझ में आ गया। इसमें आप एग्जाम्पल में देख सकते हो polythene, butter paper, thin plastic, rubbed glass. Glass को अगर आप रब करते थे उसके बाद देखते हो तो वो भी क्या होता है, सेम इसी तरह से दिखता है। तो अब transparent, these object allow light to pass through them completely. Transparent object में क्या होता है, पूरा पूरा लाइट पास होता है। We can see through object clearly. इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, पूरा पूरा क्लियरली देख सकते हैं। जैसे कि देखो दोनों शू ही हैं, दोनों क्या है, शू ही हैं। इस ऑब्जेक्ट के बाहर है तो हम इस तरह का देख पाते हैं, ये भी इस ऑब्जेक्ट में, इसमें देखो किसमें क्लियर दिख रहा है, इसमें हमको क्लियर दिख रहा है। तो ये क्या कर रहा है, शू से जो लाइट रिफ्लेक्ट हो रहा है ना, इसको ईजिली पास और कम्प्लीटली पास होने दे रहा है। इससे रिफ्लेक्ट होकर बाहर निकल रहा है और हमारे आंखों तक पहुँच रहा है, तब हम इसको क्या कर रहे हैं, क्लियरली देख पा रहे हैं। लेकिन ये कम्प्लीटली बाहर आना ही नहीं देता है, हमारे आँख तक पहुँच नहीं देता, इसीलिए क्लियरली नहीं दिखाई देता। तो ऑब्वियस सी बात है, इसमें क्लियरली दिख रहा है मतलब क्या कि कम्प्लीटली लाइट को, ये लाइट को क्या करता है, पास करने देता है। एग्जाम्पल लिख देना, air, water, clear glass etcetera, इन सब चीज़ों से आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो पूरा पूरा, ठीक है। अब जो हम अगले पढ़ने वाले हैं शैडो। हम लोग का चैप्टर का नाम क्या है, Light Shadow And Reflection. तो लाइट के बारे में हम लोग देख लिए, अब हम पढ़ने वाले हैं शैडो। शैडो होता क्या है, तो शैडो के बारे में हम पढ़ेंगे। तो shadow is a space where light form और light source is blocked by an opaque object. अगर किसी लाइट सोर्स से लाइट निकल रही है और उसको ओपेक ऑब्जेक्ट क्या कर रही है, रोक रही है, इसका मतलब वहाँ पे उसके पीछे क्या बन जाता है, शैडो बन जाता है। शैडो क्या है, एक स्पेस है, मतलब उसको स्पेस है जहाँ पे light from a light source is block, जहाँ पे लाइट सोर्स से जो लाइट आती है ना, उसको कोई ओपेक ऑब्जेक्ट ब्लॉक कर देती है, तो उसके बाद का जो स्पेस होती है ना, तो वो क्या होता है, शैडो बोलते हैं उसे। और shadow is form when a part of light is blocked by object, मतलब कि शैडो कब बनता है, जब किसी कोई मतलब कि पूरे लाइट का ना थोड़ा सा पार्ट ही क्या हो, ब्लॉक हो। अगर पूरा ब्लॉक कर देगा तब तो कुछ, तब तो शैडो दिखाई नहीं देगा, पूरा पूरा ब्लैक दिखाई देगा। अगर ये मतलब कि क्या है, वॉल है, अब इधर से लाइट पास हो लेकिन इधर से लाइट पास ना हो, तो ये मतलब कि थोड़ा सा लाइट इधर क्या हो रहा है, यहाँ पे ब्लॉक हो रहा है और इधर से लाइट निकल रही है, तो यहाँ पे आपको शैडो बनता हुआ दिख जाएगा। लेकिन अगर हम इतना बड़ा पूरा पूरा घर बना दें तो ये लाइट पूरा पास ही नहीं होगा, तब क्या हो जाएगा, आपको नहीं दिखाई देगा। तो शैडो दिखाई देने के लिए ये भी एक कंडीशन है कि हमको कैसा होना चाहिए, मतलब कि ऑब्जेक्ट जो होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए, पार्शियली ब्लॉक करना चाहिए। पूरा पूरा ब्लॉक करोगे तो फिर शैडो नहीं बनेगा। If all object of all the light is blocked by an object then will not be saw be saw any shadow. अगर पूरा लाइट को पूरा पूरा हम क्या कर दे, ब्लॉक कर दे, तो हमको कुछ दिखाई उस साइड नहीं देगा। क्यों, क्यों नहीं दिखाई देगा, because of light को जा ही नहीं रहा तो दिखाई कहाँ से देगा, है ना। Shape of shadow is always similar to that object but the size vary. मतलब कि ऑब्जेक्ट का जो मतलब कि शेप होता है ना किसी भी ऑब्जेक्ट के शैडो का, वो उस ऑब्जेक्ट के तरह ही दिखता है। जैसे कि गेट चकोर है तो अगर इसका जो शैडो बनेगा ना चकोर ही बनेगा कुछ इस तरह से, लेकिन इसका साइज बड़ा या छोटा हो सकता है, लेकिन जो, जो बड़ा या छोटा हो लेकिन उसका जो शेप होगा ना दिखने में जैसा दिखेगा वो आपको क्या होगा, चकोर ही दिखेगा, है ना। तो ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, उसका शैडो, शैडो का ऑब्जेक्ट का जो शेप होता है वो क्या होता है, सेम होता है, लेकिन साइज क्या हो सकता है, डिफरेंट, बड़ा या छोटा हो सकता है। Shadow of different type of object may, may be have similar shape as the amount of light they may blocking is same. मतलब कि बहुत कभी-कभी इस ऑब्जेक्ट का जो मतलब कि शैडो है ना, इसके साइज का बराबर भी हो सकता है, मतलब बराबर हो सकता है, बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है साइज, लेकिन शेप हमेशा क्या होगा, बराबर ही होगा, है ना। Shadow can not occur in dark room. Shadow क्या कभी डार्क रूम में नहीं बनेगा, क्यों नहीं बनेगा, क्योंकि वहाँ पे लाइट प्रेजेंस ही नहीं होता। And full it rooms with no object, मतलब कि और अगर लाइट भी है और उसमें वहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है तो वहाँ पे भी शैडो नहीं बनेगा। मतलब कि अगर लाइट नहीं है तो शैडो नहीं बनेगा, अगर लाइट है भी, अगर कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है तो फिर भी शैडो नहीं बनेगा, है ना। अगला क्या होता है, a shadow is always obtain on a screen like wall. और शैडो कहाँ पे आप देख सकते हो, कोई स्क्रीन पे, स्क्रीन चाहे वॉल का हो सकता है या फिर किसी भी चीज़ का स्क्रीन या फिर पर्दा का हो सकता है, वो स्क्रीन आपको होना चाहिए। अगर स्क्रीन नहीं होगा तो फिर आपको ऑब्जेक्ट वो दिखाई नहीं देगा, मतलब उसका शैडो दिखाई नहीं देगा। और shadow is always black, shadow क्या होता है, ऑलवेज ब्लैक होता है और grey irrespective of the colour of the object, मतलब कि कभी-कभी आपको ग्रे भी देखने को मिलता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो। अब ये आदमी है, ये आदमी क्या है, ओपेक है। इधर से जब लाइट पास होता होगा तो ये लाइट को क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है, लेकिन आसपास से जो लाइट होता है ना, वहाँ पे यहाँ पर यहाँ पे तो इंसिडेंट हो जाता है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि लाइट नहीं होता। एक्चुअली देखो शैडो कैसे बनता है, फिर से आपको बता देता हूँ। देखो जैसे कि मान लेते हैं कि ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, मान लो ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब इसमें हम करते क्या है, इसको पहले कलर से भर देते हैं। उप्स, ये ले लो, ब्लैक को कर दिया। कलर क्यों नहीं भर रहा, ओ हम्म, कलर कैसे बढ़ेगा भाई, हाँ ऐसे मान लो ये कौन सा हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। अब मान लो कि लाइट हम इसको वाइट कर देते हैं, लाइट क्या हुआ, यहाँ से गया, क्या गया, अरे भाई वाइट तो दिखेगा ही नहीं इस पर, बैकग्राउंड भी वाइट है, हम क्यों करते हैं वही रखे यहीं रखते हैं। अब करते क्या, ये जो लाइट गया, ये लाइट गया, अब देखो इधर लाइट कहीं नहीं जाएगा, लेकिन इधर से जो लाइट जाएगा इधर आ जाएगा, इधर से लाइट जाएगा इधर आ जाएगा, लेकिन इधर से लाइट कभी नहीं जाएगा, फिर इधर से लाइट जाएगा तो दिख जाएगा, लेकिन ये वाला लाइट कभी पास ही नहीं करेगा, है ना। तो अब देखो होता क्या है कि इस शेप के लाइट, मतलब इस शेप के पीछे कोई लाइट होता नहीं है, इसके चारों साइड क्या होता है, लाइट होता है। तो जिधर जिसके चारों साइड लाइट होता है वो उजाला उजला उजला पूरा दिखता है, और जिसके साइड इसके सामने सामने कोई लाइट पहुंचता नहीं है, तो इसीलिए वहाँ पे क्या हो जाता है, ब्लैक हो जाता है। क्योंकि हम बताए थे डार्क मतलब क्या होता है, एब्सेंस ऑफ लाइट। यहाँ पे लाइट एब्सेंस होता है, लेकिन इसके चारों साइड क्या होता है, लाइट लाइट होता है। तो ये जो डार्क कलर है ना, इसके सेम ऑब्जेक्ट का यहाँ पे क्या बन देता है, डार्क पैच बना देता है। क्यों? क्योंकि इसने इतना दूर का लाइट क्या रखा करके रखा है, रोक रखा है, इसीलिए इसी को ही क्या बोलते हैं हम लोग, शैडो बोलते हैं। तो I hope कि आपको मैं समझाने में समर्थ होऊंगा और आप समझ गए होंगे, ठीक है। तो शैडो समझ गए, शैडो कब कब बनता है कब कब नहीं बनेगा, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लिए। अब जो अगला पॉइंट है एक प्रॉपर्टी है किसका, लाइट के, मतलब कि लाइट का एक प्रॉपर्टी है। क्या प्रॉपर्टी है भाई कि लाइट जो है ना हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही ट्रेवल करती है, मतलब कि लाइट सीधा ट्रेवल करेगी, ऐसा नहीं कि यहाँ से यहाँ मुड़ जाएगा, लाइट कभी भी ऐसा मुड़ नहीं सकता है। मतलब कि लाइट क्या होता है, हमेशा स्ट्रेट जाएगी। इसके लिए आप यहाँ पे एक इलस्ट्रेशन, मतलब कि आप यहाँ पे एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हैं। एक्सपेरिमेंट के लिए आप यहाँ पे मोमबत्ती जला लियो और एक सीधी पाइप ले लेना। सीधी पाइप से देखोगे तो आपको मोमबत्ती का लॉ दिख जाएगा, लेकिन आप अगर एक मोमबत्ती को मतलब पाइप को ना अब इस टेढ़ा करके देखो तो आपको क्या दिखेगा, मोमबत्ती का लॉ दिखेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि सीधा लाइट तो इससे टकरा गया, टकरा के इधर से क्या हो जाएगा, लौट जाएगा। तो मोमबत्ती का लाइट सीधा आँख तक पहुंचेगा तब तो इसको देख पाएगा, और आँख तक इसका लाइट पहुंचता ही नहीं है। That is why इसको क्या होती है हमको ये हम देख नहीं पाते। तो इससे ये पता चलता है कि लाइट क्या होता है, सीधा पास करता है। अगर सीधा नहीं पास करता, टेढ़ा मेढ़ा आ जाता तब तो लॉ, लॉ का जो लाइट है वो ऐसे घूम जाता, लेकिन ऐसे घूम के तो जाता नहीं है। लाइट कैसे जाता है, पूरा सीधा जाता है। इसीलिए हम क्या करते हैं, इसमें देख पा, इस पाइप में देख पाते हैं और इसमें हम लोग नहीं देख पाते हैं। Blocking of such straight moving light ray opaque object result is shadow. Shadow can't be formed if the light ray do not travel in straight line. मतलब कि शैडो, शैडो क्यों भी, मतलब शैडो क्यों बनता है किसी ऑब्जेक्ट का, ये भी एक क्या है, रीजन है, जिसकी वजह से वो इसी प्रॉपर्टी के कारण भी शैडो बनता है। अगर आपको अगर ये क्वेश्चन पूछ दे कि shadow form by the property of light, तो light travels in straight line, उस प्रॉपर्टी का क्या नाम है, light travels in straight line. अगर स्ट्रेट लाइन में नहीं दिखता तो हमको शैडो भी, शैडो भी क्या होता है, फॉर्म नहीं होता। थोड़ा सा इसी एग्जाम्पल आप देखो, हमने क्या बताया कि ये जो सीधी लाइट जाती है इसको ब्लॉक कर देती है और बाहर जो साइड वाला लाइट होता है वो पहुंच जाता है, इसीलिए साइड वाला साइड वाला वाइट दिखता है और जहाँ पे ये, अ, लो रोक दिया वो क्या दिखता है हमको, ब्लैक दिख जाता है। अब इमेजिन करो कि लाइट क्या होता है, टेढ़ा ट्रेवल करता, तो टेढ़ा ट्रेवल करता है तो इसके कॉर्नर तक तो लाइट जाता, सीधा ना जाने की वजह से इधर मुड़ जाता। अगर इधर मुड़ जाता तो यहाँ जितना लाइट को ये रोक रखा है उसी के पीछे क्या होता है आपको इसका शेप दिख जाता है ना, लेकिन दिख नहीं रहा है। मतलब क्या हो रहा है कि लाइट क्या हो रहा है, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा है। ये इसका क्या था, मतलब कि एक प्रॉपर्टी you can say वो था। अब हम पढ़ने वाले हैं मिरर एंड रिफ्लेक्शन। हम लोग का नाम ही था चैप्टर का लास्ट, लाइट को हम लोग देख लिए, शैडो को देख लिए और रिफ्लेक्शन को हम लोग देखने वाले हैं। रिफ्लेक्शन हमेशा मिरर के थ्रू ही होता है, इसीलिए इस टॉपिक का नाम है मिरर एंड रिफ्लेक्शन। तो light wave may change their direction upon striking a surface, मतलब कि लाइट का जो वेव होता है ना, वेव क्या होता है तो एक डिस्टर्बेंस है। अच्छा वेव आपको अभी एक्चुअल में I hope मतलब आ, नहीं समझ पाओगे आप वेव क्या होता है। जस्ट मान लो कि लाइट वेव है, ठीक है, मान लो कि लाइट क्या है, एक वेव है, या फिर लाइट मान लो, वेव भी यहाँ पे क्या कर दो, छोड़ दो। लाइट में change their direction upon striking a surface, मतलब कि लाइट अपना डायरेक्शन चेंज कर सकती है जब किसी सरफेस से क्या करे, वो टकराए। अब मैंने पहले बताया कि लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, डायरेक्शन तो चेंज कर सकता है।
नहीं समझ रहे हैं? अब देखो ये ऐसे ट्रेवल किया, ऐसे ट्रेवल किया, तो ये यहाँ पे कैसा ट्रेवल कर रहा था, स्ट्रेट लाइन। यहाँ पे भी कैसा ट्रेवल कर रहा था, स्ट्रेट लाइन। Because of यहाँ पे दीवार होगा इसीलिए यहाँ पे मुड़ गया। ऐसे मान लो कि आप बाइक चला रहे हो, यहाँ दीवार है, इधर रास्ता, इधर मुड़ गए, चलाते रहे हो स्ट्रेट लाइन ना। सिमिलरली लाइट भी स्ट्रेट लाइन ही जाता है, लेकिन कुछ उसको सरफेस मिल जाता है जिसकी वजह से वो टकरा क्या करता है, अपना डायरेक्शन चेंज कर लेता है। तो इसीलिए उस सरफेस को क्या बोला जाता है, मिरर। क्या बोला जाता है, मिरर। लाइट जिस सरफेस से टकराता है और अपने डायरेक्शन चेंज कर लेता है उसको क्या बोलते हैं, मिरर। और इस फेनोमेनन को कि ये लाइट टकराया और लौट गया, उस फेनोमेनन को हम लोग बोलते हैं रिफ्लेक्शन। समझ में आ गया? I hope कि आपको रिफ्लेक्शन और मिरर में संबंध समझ में आ गया। लाइट अपना डायरेक्शन चेंज करता है, इसे हम रिफ्लेक्शन बोलते हैं। क्यों, कब चेंज करता है, सरफेस से टकरा के, उस सरफेस को हम लोग बोलते हैं मिरर। समझ में आ गया? अगला पॉइंट है shiny and polish surface usually act as mirror. Mirror किसे कहेंगे भाई? तो उस ऑब्जेक्ट को मिरर कहेंगे। वो ऑब्जेक्ट कैसा हो सकता है? तो वो ऑब्जेक्ट या तो बहुत चमकीला ऑब्जेक्ट या फिर पॉलिश्ड सरफेस। अगर कोई सरफेस को पॉलिश कर दे तो मतलब वो उस पर भी आप क्या कर सकते हो, अपना देख सकते हो। क्यों? जैसे कि मान लो कोई शू है, मान लो कि ये आपका क्या है, शू है, तो यह बहुत ही चमकीला है, शाइनी है। तो शाइनी ऑब्जेक्ट क्या होता है कि उस लाइट को ना रिफ्लेक्ट ज़्यादा करता है, राइट? रिफ्लेक्ट क्या होता है, ज़्यादा करता है। इसीलिए आप देखे होंगे डायमंड बहुत चमकता है। डायमंड क्यों चमकता है? तो ये भी बहुत बड़ी, मतलब कि लाइट का ही मतलब कि काम है उसमें। तो सब आगे देखने को मिलेगा। मतलब शाइनी मतलब क्या होता है, ज़्यादा लाइट रिफ्लेक्शन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, शाइनी बोलते हैं, है ना। तो हम लोग ये यहाँ से लाइट अगर रिफ्लेक्ट कर गया तो इस मतलब कि ऑब्जेक्ट को हम लोग क्या बोलेंगे, मिरर बोलेंगे। जिस ऑब्जेक्ट से लाइट रिफ्लेक्ट कर जाए, मतलब कि टकरा के अपना डायरेक्शन चेंज कर ले, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, मिरर बोलते हैं। डायरेक्टली आप इस तरह से समझ जाओ, ठीक है। Due to reflection image of an object seen in the mirror. इस रिफ्लेक्शन के कारण ही क्या होता है कि हमको मिरर में अपना चेहरा दिखाई देता है। अगर ऐसा, अगर रिफ्लेक्शन नहीं होता तो फिर चेहरा नहीं दिखाई देता। ऐसा होता क्यों है? अब देखो, मैंने बताया कि बाहर से लाइट आया और इसके फेस पे पड़ा। फेस से क्या होता है, लाइट रिफ्लेक्ट, मतलब कि फेस से लाइट क्या होता है, रिफ्लेक्ट हो जाता है, मतलब टकरा के ना लौट जाता है। टकरा के लौटेगा तो किधर, सामने मिरर रखते, सामने क्या रखें, मिरर रखें। तो ये मिरर से क्या हो जाएगा, फिर से यहाँ एक तो यहाँ से रिफ्लेक्ट किया, फिर ये रिफ्लेक्टेड लाइट किसके पास गया, मिरर से। फिर मिरर रिफ्लेक्ट करके क्या करेगा, इधर ही भेज देगा। और जब इधर आएगा तो हमारी आँख इस लाइट को क्या कर लेगा, देख लेगा। इस यही लाइट तो इसका चेहरा का ही तो लाइट है, इसीलिए हम क्या करते हैं, अपने चेहरा को देख पाते हैं मिरर के थ्रू, है ना। Mirror changes the direction of light falling out. Mirror क्या कर देता है, ये लाइट के डायरेक्शन को चेंज कर सकता, कर देता है जो भी इसके ऊपर पहुंचता है, ठीक है। अगला जो पॉइंट है, अगला पॉइंट है पिन होल कैमरा का। पिन होल कैमरा क्या होता है, है ना। कैमरा तो नाम सुने ही होंगे, हर जगह कैमरा, आप तो मतलब कि बटन कीपैड वाले फ़ोन में भी कैमरा है।
लेकिन आप ये कैमरा को बना सकते हो घर पे। इस पिन होल कैमरा क्या कर सकते हो आप घर पे बना सकते हो। ये होता क्या है तो ये एक मतलब कि आ, मतलब कि लाइट का ही यूज करके ना एक मतलब कि किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने का एक मतलब मेथड है। लाइट का ही प्रॉपर्टी को यूज करके ये सब चीज़ें बनाई जाती है। कैसे, तो हम आगे देखने वाले हैं। पिन होल कैमरा होता क्या है, तो pin hole camera is a simple camera without lens. Pinhole camera क्या होता है, एक सिंपल कैमरा होता है विदाउट लेंस, इसमें लेंस नहीं होता। अब क्वेश्चन ये हो रहा होगा कि लेंस क्या होता है, तो आपको आगे पढ़ने को मिलेगा lens, types of lens, types of mirror आगे देखने को मिलेगा। In the shape of box, ये क्या होता है, इसमें लेंस नहीं होता है, ये सिंपल कैमरा होता है। किसमें होता है, ये बॉक्स में होता है। One of the side has a small hole, एक साइड में क्या होता है, बहुत ही छोटा होल होता है। And it produce an inverted image of outside world at the other side, मतलब कि अदर साइड में जो भी चीज़ दिख रहा है उसका एक इन्वर्टेड इमेज क्या होता है उसके थ्रू ये बनाता है। कैसे बनाता है तो उसके लिए आप यहाँ पे एक्चुअली कैसे दिखता है तो आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक है। अब देखो कि मतलब ये होता है पिन होल कैमरा, इस तरह से ये पिन होल कैमरा होती है। कैसे बनाई जाती है तो आप यहाँ से इसको देख सकते हो। पहले क्या करना है, the box should be painted black from outside and inside for better clarity. मतलब कि बॉक्स कैसा होना चाहिए, ब्लैक बाहर और अंदर से होना चाहिए ताकि आपको अच्छे से क्लैरिटी मिल सके। The object whose image is to be seen should be the in bright light. अगर जिस ऑब्जेक्ट को आपको देखना है उसके लिए क्या करना है, आपको उस ऑब्जेक्ट को ब्राइट लाइट में होना चाहिए, मतलब अंधेरा में रहेगा तो उसे लाइट रिफ्लेक्ट नहीं होगा और हम देख नहीं पाएंगे। Smaller the hole sharper the image, जितना स्मॉल होल होगा उतना शार्प आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो। अब इतना छोटा होल नहीं, मतलब पतला सा इंजेक्शन से आप मतलब उसको होल कर दो, थोड़ा सा छोटा होल एक वे में, जिस तरह से आपको यहाँ पे होल दिख रहा है। Temporary black and white images formed on the screen if a tracing paper is used. Permanent color and between image can be obtained using photographic films instead of tracing paper. आप पेपर यहाँ पे आपको क्या करना है, एक पेपर रखना है, इस पेपर पर आपको क्या बनेगा, इमेज बन जाएगा। आप यहाँ पर अगर फोटोग्राफिक फिल्म रखते हो, पर्दा रखते हो, तो आपको क-, मतलब जिस तरह से इमेज दिखेगा उसी तरह का आप यहाँ पे देख सकते हो। In the below diagram two boxes are placed one side the other, the image of outer object created inverted on the box translucent screen. मतलब कि होता क्या है, इसको बनाने का कुछ इस तरह का तरीका होता है। आपको क्या करना है, इस तरह का बॉक्स पूरा पूरा बना लेना और इस इधर से क्या करना है, पूरा पूरा खाली रखना है, इधर से हम देखेंगे, है ना। इधर से क्या करते हैं, हम क्लोज करके इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑब्जेक्ट मतलब कि होल कर देंगे। होल करने के बाद इस होल के पीछे क्या करेंगे, ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट बना देंगे। क्या बना देंगे, इसके पीछे एक ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट रख देंगे और इसके पीछे एक फिल्म पेपर का या फिर आप फिल्म पेपर भी आते हैं उसको रख दोगे। इससे क्या होता है कि इसके सामने जो भी ऑब्जेक्ट रहेगा ना, तो ये ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट से टकरा करके उस पेपर पे बन जाता है। और यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ से आपको क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट दिख जाएगा। तो इस तरह से आपको क्या होता है, पूरा पूरा ट्रांसलूसेंट कैमरा बनाई जाती है। मतलब कि आपको कुछ इस तरह से इमेज बनाया जाएगा जैसे कि आपको देख सकते हो। ये पिन से जाएगा तो इस टाइप का ट्री है तो आपको कैसा दिखाई देगा, इस टाइप का ट्री दिखाया जाएगा। तो पिन होल कैमरा में आपको इस तरह से स्ट्रक्चर किसी भी चीज़ का दिखाई देगा और किसी भी चीज़ को आप पिन होल कैमरा के थ्रू देख सकते हो। तो पिन होल कैमरा यही होता है, इसमें इतना ही आपको पढ़ना है, ठीक है। आई होप कि ये भी पॉइंट समझ में आ गया होगा। इसी के साथ आपका चैप्टर पूरा किया पढ़ा क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.